जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम class 10th mathematics के अग्रवाल के अनसोल्व्ड पेपर के most and most and most 100 से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स को कर रहे थे। ये पार्ट 2 है। Part 1 में हमने 20 से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव्स को बताया है। वीडियो नहीं देखे तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से चेक कर लीजिएगा। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो ये 100 ऑब्जेक्टिव कोई ऐसे वैसे नहीं है, मैंने ये 100 ऑब्जेक्टिव पूरे के पूरे अग्रवाल अनसोल्वेड से छांट करके निकाले हैं। अगर आप इसे कर लेते हो 100 के 100 ऑब्जेक्टिव में 5 वीडियो बताऊंगा, पांचों वीडियो में जो है 100 ऑब्जेक्टिव हो जाएंगे हमारे कंप्लीट। अगर उन्हें देख लेते हैं तो जो 20 मार्क्स के ऑब्जेक्टिव आपके आते हैं बोर्ड एग्जाम में वो बिल्कुल नहीं छूटेंगे, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। 20 नंबर बिल्कुल और बिल्कुल आपके पास हो जाएंगे, आपकी मार्कशीट में दर्ज हो जाएंगे। ये मैं गारंटी से दावे के साथ पूरे का पूरा कह सकता हूँ, ठीक है। देखो हमने इसका Part 1 बना दिया, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, देख लीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज मैं आपको 20 से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव्स बताऊंगा। देखो मैंने यहाँ पर कुछ ये छांट करके बिल्कुल लिखा हुआ है, देख सकते हैं आप, इतने सारे ऑब्जेक्टिव लिखे हुए हैं, तो इन्हीं सबको मैं आज आपको कराऊंगा, ठीक है। देखो इसका जो पहला क्वेश्चन है स्क्रीन पर दिख जाएगा, वहाँ पर देख लीजिएगा। देखो इसका जो पहला क्वेश्चन है वो कह रहा है कि जीरो जीरो पॉइंट तीन बार है। अच्छा अब बताइए ये वाली कौन सी संख्या है? 0.3 बार कौन सी संख्या है बताओ? परिमेय, अपरिमेय, भाज्य, अभाज्य, क्या कौन सी संख्या है? सम विषम है, कौन सी है? देखो अब ऐसे अगर कभी आता है ये बार लगा हुआ है तो इसका मतलब समझो सबसे पहले क्या है, 0.3 बार, तो इसको आप कैसे लिख, लिख सकते हो? देखो जिसके ऊपर बार लगा होता है उसका मतलब होता है कि बहुत बार आया है, इसका कोई अंत नहीं है। तो जैसे कि 3 के ऊपर बार लगा हुआ तो 3 कम से कम बहुत बार आया है, उसका कोई अंत नहीं है, ये चलता ही जाएगा। तो बताइए जिसका कोई अंत ही नहीं है तो वो कौन सी संख्या होगी? अपरिमेय संख्या होगी। कौन सी होगी? अपरिमेय संख्या होगी। तो इसका मतलब ये कौन सी संख्या है? अपरिमेय संख्या है, ठीक है, अपरिमेय संख्या है। ऐसा समझ जाइए, जिसके ऊपर ये बार लगा हो वो समझ जाओ अपरिमेय संख्या होगी, ठीक है। चलो टाइम बचेगा बोर्ड एग्जाम में। चलो अगला देखिए क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन कह रहा है कि k के किस मान के लिए समीकरण x प्लस दो वाई बराबर तीन और पाँच एक्स प्लस के वाई बराबर के वाई प्लस सात बराबर जीरो का कोई हल नहीं है। अच्छा हमें दो समीकरण दी गई हैं, पहली है x प्लस दो वाई बराबर तीन है, ठीक है, ये पहली समीकरण है, और five x plus k y plus seven बराबर जीरो। इसे आप थोड़ा सिंप्लीफाई कर लो, five x plus k y plus का सेवन उधर भेजोगे तो माइनस का आ जाएगा, तो ये समीकरण सेकंड हो जाएगी। बताया गया है कि k का मान निकालना है और इनका इनका कौन सा ये समीकरण पहली और जो, जो दूसरी बनाई है मैंने का एक कोई हल नहीं है, ठीक है, का कोई हल नहीं है। अच्छा कोई हल नहीं है तो हमको k का मान निकालना है, जो k आपको दिख रहा है ना ये हमको बताना है क्या होगा। इस टाइप से क्वेश्चन अगर आए तो देखो कैसे करना है।
कोई हल नहीं है इसकी कंडीशन क्या होती है। जब कोई हल नहीं होता है तो इसकी कंडीशन होती है कि A one upon A two बराबर B one upon B two not is equal to C one upon C two. ये कंडीशन पता है ना, जब कोई हल नहीं होता तो ये कंडीशन लगाते हैं हम। चलो अब देख लो यहाँ पर ये हमें ए वन कहाँ से मिलेंगे, देखो यहाँ से मिलेंगे। पहली वाली समीकरण में ये पहला A one B one C one, अब दूसरी वाले में देख लो ए टू बी टू और ये सी टू, इस तरीके से आप रख दो मान इनमें। देखो ए वन कुछ नहीं तो वन है तो वन हमारा ए वन हो जाएगा और ए टू फाइव है और बी वन हमारा दो है और ये के है नॉट इज इक्वल टू तीन बटा माइनस का सात, ठीक है। चलो अब इतनी चीज़ आ गई समझ में। अब के का मान निकालना है, ये बराबर तो है नहीं, देखो ये जो है इसके बराबर है लेकिन इसके बराबर नहीं है, तो इसे हम नहीं लेंगे, केवल और केवल इस चीज़ को लेंगे बराबर। तो देखो इसलिए एक बटा पाँच बराबर दो बटा के करेंगे जब हम, तो के की वन से गुणा हो जाएगी तो आ जाएगा के कम के, और पाँच की दो से कराओगे पाँच दूना दस, तो के का मान आएगा दस। ऑप्शन चेक कर लीजिएगा, ठीक है। चलो अगला देख लीजिए कौन सा जो अगला ऑब्जेक्टिव है वो कह रहा है कि एक पासे को दो बार फेंका जाता है, इसकी क्या प्रायिकता है कि पाँच कम से कम एक बार आएगा। इसकी क्या प्रायिकता है कि कम से कम पाँच तो एक बार आ ही जाएगा, इसकी बतानी है प्रायिकता। चलो देखो सबसे पहले पासे को दो बार फेंकने पर कुल परिणाम कितने आते हैं वो देख लो। पासे को दो बार फेंकने पर, ध्यान से देखिएगा, ठीक है, सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पासे को दो बार फेंकने पर, फेंकने पर, ठीक है, कुल परिणाम, कुल परिणाम देखो कुल परिणाम हमारे कितने आएंगे, सिक्स की पावर एन, एन कितनी बार फेंका गया, दो बार, तो एन जो हो जाएगा वो दो हो जाएगा, छः की छः गुणा छः करेंगे तो आ जाएगा छत्तीस। तो कुल परिणाम कितने आएंगे, छत्तीस आएंगे। याद रखिएगा सिक्स की पावर एन जो होता है पासे के परिणाम निकालने की संख्या होती है कुल परिणाम निकालने के लिए। अगर मान लीजिए यहाँ पर सिक्का होता तो सिक्का के लिए दो की पावर एन लगाते सूत्र, ठीक है। अब समझो यहाँ पर परिणाम कौन कौन से आएंगे। अच्छा छत्तीस परिणाम आ गए, लेकिन कौन कौन से परिणाम आएंगे वो चीज़ देख लो यहाँ पर। इसको मैं ऐसे यहाँ पर देखिए बता देता हूँ। देखो हो सकता है पहले वाले पर एक आ जाए, दूसरे वाले पर एक आ जाए, ठीक है। हो सकता है पहले पर एक आ जाए, दूसरे पर दो, ऐसे ही एक कमा तीन होगा। हो सकता है पहले पर एक हो, दूसरे पर चार हो, मतलब कुछ और ऐसे हो सकता है एक कमा पाँच हो, और कुछ इस तरीके से चलेगा हमारे पास <clears throat> एक कमा छः तक, ठीक है, एक कमा छः। और देखिए यहाँ पर बन जाएंगे हमारे पास, हो सकता है दो पर, देखो एक से लेकर के चले अब दो को, तो दो कामा एक और ऐसे ऐसे चलेगा, और कहीं पर हमारे पास दो कामा पाँच आएगा और इससे चलेगा और दो कामा छः आएगा, ठीक है। अब तीन को लेकर के चलो तो तीन कामा एक आएगा, ऐसे ऐसे चलोगे कभी कभी तो आगे चल के हमारे तीन कामा पाँच मिल जाएगा और आगे तीन कामा छः। अब चार को लेकर के चलो तो चार कामा एक, फिर चार कामा दो, चार कामा तीन, चार कामा ऐसे करके कहीं पर चार कामा पाँच आएगा और ऐसे करके चार कामा छः, ठीक है।
अब पाँच को लेकर के चलो तो पाँच कामा एक आएगा, फिर पाँच कामा दो, पाँच कामा तीन, पाँच कामा छः और कहीं पर पाँच कामा पाँच आएगा। आगे चल के पाँच कामा छः छः हो जाएगा। और ठीक है, इसको आप पूरा लिख सकते हैं, इसको देखो सिक्स कामा वन और ये कहीं पर आएगा सिक्स कामा फाइव और ऐसे ऐसे करके सिक्स कामा सिक्स चलेगा। <clears throat> हमसे बोला गया है कि कम से कम पाँच आने की प्रायिकता, कम से कम पाँच आने की प्रायिकता, आंसर आ गया देखो कम से कम पाँच आने की प्रायिकता, ठीक है, पाँच आने की <clears throat> प्रायिकता। फॉर्मूला क्या होता है? संभव परिणाम बटा कुल परिणाम, संभव परिणाम बटा कुल परिणाम, कुल संभव परिणाम क्या होता है जो क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। आपसे पूछा गया कम से कम पाँच, कम से कम पाँच, अब बताओ इसमें कम से कम पाँच कितनी बार आया? एक बार आया तो एक यहाँ पर हो गया। इसमें अगर आप देखेंगे तो केवल एक बार आया है तो एक यहाँ पर परिणाम हो गया। इसका देख लेंगे तो इसमें भी एक ही आएगा, इसमें देखेंगे तो इसमें भी एक बार आया है, ठीक है। अब लेकिन इसमें क्या है, इसमें पाँच कामा एक आएगा, पाँच कामा दो, पाँच कामा तीन, पाँच कामा पाँच, ऐसे करके चलता जाएगा, तो इसमें छः आएंगे परिणाम, एक, फिर पाँच कामा दो, दो हो जाएंगे, पाँच कामा तीन, तीन, पाँच कामा चार, पाँच कामा पाँच, पाँच कामा छः, कुल मिलाकर के छः परिणाम यहाँ पर हमको मिलेंगे। यहाँ पर हमारा केवल एक ही आएगा। तो देखो संभव परिणाम क्या हो जाएंगे हमारे, संभव परिणाम गिन लो कितनी बार पाँच आया है कम से कम, तो एक, दो, तीन, चार, छः, दस और एक ग्यारह, तो हमारे कितने हो जाएंगे संभव परिणाम, ग्यारह हो जाएंगे। तो यहाँ पर दो मिनट रुकिए, देखो यहाँ पर कितना हो जाएगा ग्यारह, हाँ, तो यहाँ पर देखो संभव परिणाम हमारे ग्यारह हो गए बटा कुल परिणाम, कुल परिणाम हमारे कितने छत्तीस हैं, तो ये हमारी जो है प्रायिकता हो जाएगी, ठीक है, ग्यारह बटा छत्तीस। समझ गए, आसान था क्वेश्चन, बहुत ही आसान था। चलो अगला क्वेश्चन देख लो क्या है। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि चित्र में त्रिभुज एबीसी, ठीक है, एबीसी के आधार बीसी के समांतर रेखाखंड पीक्यू खींचा गया है। यदि पीक्यू अनुपात बीसी बराबर एक अनुपात तीन है तो एपी और पीवी का अनुपात क्या होगा। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो यहाँ पर हमको क्या है, एक त्रिभुज दिया गया है, एक त्रिभुज हमारे पास है, एक त्रिभुज एबीसी है, ठीक है, ए वी सी है, इसमें एक रेखा पी क्यू जो पी क्यू है वो बी सी के समांतर, ये पी यहाँ पर है, यहाँ पर क्यू है, ठीक है, ये वाली जो रेखा है इसके समांतर है। देखो जो पी क्यू है वो किसके समांतर है, बी सी के, P Q is parallel of B C, ठीक है। चलो, और दिया क्या गया है हमें, ठीक है, दिया है हमें, बोला गया है कि पी क्यू अनुपात बी सी, पी क्यू अनुपात वी सी बराबर एक अनुपात तीन है। तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, देखो ऐसे लिख सकता हूँ, पी क्यू अनुपात की जगह पर बटा लग जाएगा और बी सी, क्योंकि बटा का मतलब ही अनुपात ही होता है। देखो एक अनुपात है तो बटा लगा दो और तीन, तो कहने का मतलब ये चीज़ हमको दी गई है। चलो ठीक है, हमें बताना क्या है, हमें बताना है ए पी और पी बी का अनुपात, ए पी ठीक है, अनुपात पीवी क्या होगा, ये चीज़ हमको बतानी है। देखो ए पी ए और अनुपात पी वी ए, ये और ये हमको बताना है इसका अनुपात कितना होगा। तो देखो कैसे करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर अगर आप देखेंगे ये पी क्यू किसके समांतर है, पी क्यू समांतर है बी सी के। अच्छा अच्छा, ये वाली जब रेखा इसके समांतर होती है तो आपको थेल्स प्रमेय लगानी पड़ती है। तो थेल्स प्रमेय कहती है कि अगर ये इसके समांतर है तो इनकी भुजाओं का अनुपात बराबर होगा, यानी कि ए पी बटा ए वी, इसलिए ए पी बटा ए वी बराबर ए क्यू बटा ए सी, ए क्यू बटा ए सी, ए पी बटा ए वी बराबर ए क्यू बटा ए सी। ठीक है, अब देखो यहाँ पर, और इस सभी का देखें अगर आप बात तो एक बटा तीन दिया गया है हमें। ठीक है, अब ये चीज़ अब यहाँ पर थोड़ा ध्यान से देखिएगा। ठीक है, ये ए पी है और ए वी, ये ए वी पूरा का पूरा टोटल है, तो इस टोटल की जगह पर हम लिख सकते हैं A P plus P V, तो इसकी जगह पर लिख दो ए पी प्लस पी वी बराबर हमारा ए क्यू बटा ए सी बराबर एक बटा तीन। देखो ए पी पी वी यहाँ से मिल जाएगा, तो इसका तो कोई मतलब है ही नहीं, तो इसको हम नहीं लेंगे, काटना नहीं है आपको, मैंने काट दिया बताने के लिए, इसे काटना नहीं, बिल्कुल ऐसे ही रखना है आपको, ऐसे साइन लगा करके इसको कर देना है ए पी बटा नीचे हमारा क्या है ए पी प्लस पी वी बराबर एक बटा तीन, क्योंकि ये तीनों बराबर हैं तो हम इनको इसके बराबर लिख सकते हैं। अब इधर गुणा करा करके आप आंसर निकाल सकते हैं, तीन की ए पी से गुणा हो जाएगी तो तीन ए पी आ जाएगा, और इसकी इधर कराएंगे तो हमारे पास आ जाएगा ए पी प्लस का पी वी। ठीक है, ए पी इधर ले आओ तो हमारे पास देखो तीन ए पी प्लस का ए पी इधर आएगा, माइनस का ए पी हो जाएगा, और बराबर में हमारे पास ये एक पी वी है। अब तीन ए पी से गया तो हमारे पास बचा दो ए पी बराबर एक पी वी। तो हमको क्या बताना करना है, देखो यहाँ पर इसके इसको पता करने का मतलब क्या है, हमको ए पी अनुपात की जगह पर बटा पी वी ये हमको निकालना है, है कि नहीं, तो ये निकाल लो, ये इसको बात एक ही है, इसको इसको कहो या इसको कहो। तो देखो यहाँ पर हम ऐसे लिख सकते हैं, इस, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ए पी बटा पी वी बराबर एक बटा दो, क्योंकि एक ही इससे गुणा हो जाएगी तो वापस से यही आ जाएगा, दो की ए पी से गुणा दो पी आएगा, पी वी की वन से गुणा पी वी आएगा, तो इसको ऐसे लिख सकते हो। तो इसलिए कह दो अतः अतः ए पी इसका जगह पर ए पी है और इसकी जगह पर बटे की जगह पर अनुपात, और ये पी वी बराबर एक बटे की जगह पर अनुपात और ये दो, तो यही हमारा जो है आंसर होगा। ठीक है, ये हमारा आंसर है, आप मैच कर लीजिए कौन सा ऑप्शन सही है, एक अनुपात दो। ठीक है, समझ गए। ठीक है, अब चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि थीटा बराबर तीस डिग्री हो तो one plus tan square theta का मान क्या होगा। ठीक है, पांचवा क्वेश्चन है, हमें थीटा बराबर दिया गया है तीस डिग्री, ठीक है, तो हमें one plus tan square theta का मान बताना है। देखो कैसे करते हैं, देखो यहाँ पर चूंकि क्या है हमारे पास दिया गया one plus tan square theta, तो इसकी जगह पर क्या लिख सकता हूँ, सेक स्क्वायर थीटा, क्योंकि ये बराबर होता है one plus tan square theta बराबर सेक स्क्वायर थीटा। अब देखो यहाँ पर सेक है स्क्वायर है तो उसका थीटा की जगह पर तीस दिया गया है आपको, तो रख दो और आपका आंसर आ गया। देखो सेक में तीस किसका मान होता है, सेक में तीस, आ, सेक में तो कोस आता है, कोस का अंडर रूट तीन बटा दो, तो इसका होगा दो बटा अंडर रूट तीन, ठीक है। और स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दो, तो हमारे पास देखो दो का स्क्वायर करेंगे दो दूना चार, और इसके स्क्वायर से रूट कटेगा तीन आएगा, तो चार बटा तीन हमारा आंसर होगा, ठीक है, सही है, <clears throat> यही आपका आंसर होगा, ठीक है। चलो आगे जो हमारा अगला क्वेश्चन है वो छठा क्वेश्चन देख लीजिए। छठा क्वेश्चन है, कह रहा है कि अच्छी प्रकार से फेंटी गई बावन पत्तों की गड्डी से एक इक्का आने की प्रायिकता क्या होगी। बावन पत्तों की गड्डी से एक इक्का आने की प्रायिकता हमको बतानी है। जैसे कि आपके आपके पास बावन पत्ते हैं, उसमें से एक इक्का आ जाएगा, आप डालेंगे तो एक इक्का आ जाएगा, इसकी क्या प्रायिकता है, इसके कितने परिणाम हैं, मतलब इसके क्या चांसेस हैं, ठीक है। देखो यहाँ पर बावन पत्ते हैं, कुल परिणाम हमारे पास कितने हैं, बावन है, क्योंकि सारे के सारे बावन पत्ते होंगे तो कुल मिलाकर के अगर देखें तो बावन परिणाम होंगे हमारे पास, ठीक है। बावन लिखा हुआ है, बावन, ठीक है। चलो यहाँ पर प्रायिकता क्या निकालनी है, एक इक्का आने की प्रायिकता, एक इक्का आने की प्रायिकता, प्रायिकता बराबर फार्मूला होता है संभव परिणाम बटा कुल परिणाम बटा कुल संभव परिणाम। संभव परिणाम जो आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, बताओ एक इक्का, ठीक है, इक्का आने की प्रायिकता, तो बावन पत्तों की गड्डी में इक्का कितने होते हैं, चार इक्का होते हैं, सबको पता है चार होते हैं, नीचे हमारे पास बावन है, ठीक है। देखो यहाँ पर इसको आप काटेंगे अगर तो कट जाएगा कि नहीं कटेगा, चार कम चार और चार कम चार पाँच चार तीन बारह, हाँ तो हमारे पास आ जाएगा एक बटा तेरह, तो यही हमारा आंसर होगा एक बटा तेरह, इक्का आने की प्रायिकता एक बटा तेरह हो जाएगी, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन सातवां देखो, स्क्रीन पर आपको दिख जाएगा क्वेश्चन, उस पर देख लीजिए। सातवां क्वेश्चन है, कह रहा है कि दो समरूप त्रिभुजों की ऊंचाई क्रमशः तीन और चार हैं, उनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। देखो अनुपात दिया गया हमें, ऊंचाई का अनुपात तीन अनुपात हमको चार ये दिया गया है, हमसे बोला गया क्षेत्रफलों का अनुपात, ठीक है। देखो यहाँ पर अभी मैं आपको बताऊंगा, ये हो गया, ठीक है, क्षेत्रफलों का अनुपात। <clears throat> अगर आपको क्षेत्रफलों का अनुपात पता करना है और आपको ये दिया गया है तो याद रखिएगा क्षेत्रफलों का अनुपात निकालने के लिए आपको स्क्वायर करना होगा। तो इसका जो है स्क्वायर कर दो, स्क्वायर कर दिया मैंने लो, तो यहाँ से हो जाएगा तीन तीन नौ अनुपात चार चौके सोलह, तो ये हमारा जो होगा आंसर होगा। ये ट्रिक है बिल्कुल, ठीक है, समझ लो। अगर क्षेत्रफलों का अनुपात पूछे तो स्क्वायर लगा दो, बात खत्म हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन आठवां देख लो। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि दिए गए चित्र में, ठीक है, कोण ओ पी क्यू बराबर एक सौ दस डिग्री हो तो कोण पी टी क्यू होगा। अच्छा, यहाँ पर एक चित्र हमको दिया गया है, एक पहले तो सर्कल है, ठीक है, इसके ऊपर हमारी एक स्पर्श रेखा डाली गई है, दो स्पर्श रेखा एक्चुअली, एक ये बाह्य बिंदु है, बाह्य <coughs> बाह्य बिंदु हमारा टी है, यहाँ पर हमारा एक पी स्पर्श बिंदु है, एक क्यू स्पर्श बिंदु है, और इसका एक बिंदु है, केंद्र है, ओ है, और ये इसको इससे मिला सकते हो आप, इसको इससे मिलाया गया है इसी चित्र में, और यहाँ का जो एंगल दिया गया है वो एक सौ दस डिग्री दिया गया है, ठीक है, ठीक है। चलो पहले लिख लो यहाँ पर दिया है, दिया है। देखो यहाँ पर हमको कोण ओ पी क्यू बराबर 110 डिग्री दिया गया है, ठीक है। तो हमें कोण पी टी क्यू पता करना है। इतनी चीज दी गई है, आपको पता करना है, ये चित्र भी दिया गया था। अब इतना तो समझ में आ गया होगा। अब देखो यहाँ पर क्या करना है, ओ पी बीच वाला पी, पी यानी कि ये देखो क्या यार था क्वेश्चन गलत मैंने उतार लिया क्या, 110 है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है थोड़ी सी मिस्टेक हमने लिखती है, लिखने में कर दी है, पी ओ क्यू होगा, ठीक है, यहाँ पर पी ओ क्यू। तो यहाँ पर जो कोण बन रहा है वो 110 बन रहा है, तो आपको यहाँ पर टी, तो आपको यहाँ पर टी जो है ये पता करना है यहाँ पर क्या होगा। देखो टी का, देखो बीच वाला एंगल चेक किया जाता है, तो टी है बीच में, तो इसका मतलब ये वाला जो है कोण हमको पता करना है क्या होगा, ये पता करना है। चलो यहाँ पर देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर देखो सबसे पहले यहाँ पर हमको ओ, यहाँ पर ये दस एक सौ दस दिया गया, हमसे ये पूछा गया है, ठीक है, समझ गए। अब देखो यहाँ पर आप देखेंगे कि P O Q T, P O Q T क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है, एक समांतर चतुर्भुज है, ठीक है, चतुर्भुज बना हुआ है, चतुर्भुज है, ठीक है। इसलिए आपको पता है कि अगर चतुर्भुज कोई होता है, कोई एक चतुर्भुज है, अगर चतुर्भुज है तो उनकी चारों कोणों का योग एक सौ, तीन सौ साठ डिग्री होगा। कितना होगा, 360 डिग्री होगा। तो कहने का मतलब यहाँ पर का कोण, यहाँ पर का कोण, यहाँ पर का और यहाँ पर का अगर आप जोड़ेंगे तो 360 आएगा। तो मैं लिख सकता हूँ कि कोण P plus कोण O plus कोण Q, ठीक है, प्लस कोण T बराबर होगा 360। अब देखो यहाँ पर जो एंगल बनेगा वो हमको पता नहीं, तो पता कर सकते हो यार, बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो एंगल बनेगा वो बनेगा 90 डिग्री। आपको क्यों ऐसा क्यों कह, कह रहा हूँ आप, प्रमेय 10.1 पढ़िए कि नहीं पढ़ी है आपने? प्रमेय 10.1 कहती है कि वृत्त की जो त्रिज्या होती है वो स्पर्श बिंदु पर लंबवत होती है, 90 डिग्री एंगल बनाती है, 90 डिग्री पर झुकी होती है, तो यहाँ पर 90 बनेगा। फिर कहोगे यहाँ पर, यहाँ पर भी 90 बनेगा, बिल्कुल यहाँ पर 90 डिग्री बनेगा, क्योंकि अगर यही त्रिज्या है तो ये भी तो त्रिज्या है, तो यहाँ पर भी 90 है। तो देखो यहाँ पर कोण P है ये आपका 90 है, ठीक है, जो O है ये 110 है, जो कोण Q है ये आपका 90 है, और कोण T आपको आ, पता करना है, ठीक है। ये देखो यहाँ पर आंसर आपका आ गया एक्चुअली। देखो इन्हें आप जोड़ लो, नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी, नौ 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 अठारह, एक सौ अस्सी हो जाएंगे, और एक सौ दस इसमें ऐड कर दो तो आठ एक नौ एक एक दो, ठीक है, तो दो सौ नब्बे हमारे पास कुल मिलाकर के टोटल आएगा। कोण टी बराबर 360, तो कोण टी बराबर 360, ये प्लस का 290 इधर आएगा माइनस का हो जाएगा। Then हमारे पास कोण टी बराबर जीरो, नौ, यहाँ से ढाई लेंगे सोलह, नौ छः पंद्रह सात, सत्तर आएगा, ठीक है, तो 70 ही आएगा, इतना ही आएगा ना। यहाँ पर, यहाँ पर 70 आ जाएगा, घटाने में कोई दिक्कत तो नहीं हुई मुझसे, ठीक है, इतना ही आएगा 70 डिग्री। तो जो ऑप्शन हो चेक कर लीजिएगा, ठीक है।
ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन नवा जो है उसको देख लेते हैं क्या है। <clears throat> अगला क्वेश्चन देख लीजिए, नवा क्वेश्चन। यहां पर हमको बताना है sine square 60 degree minus sine square 30 degree का मान। ठीक है, साइन स्क्वायर 60 degree minus sine square 30 degree, सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। अब देखो कैसे करोगे, बहुत ही सिंपल है, आपको पता है। देखो साइन साठ, साइन साठ का मान कितना होता है, साइन साठ का मान होता है अंडर रूट तीन बटा दो, ठीक है, और स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दो। साइन तीस का मान होता है एक बटा दो, स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दो। <clears throat> इसके स्क्वायर से रूट कट जाएगा, तीन बचेगा, और ये दो दूना चार हो जाएगा, और एक का स्क्वायर करोगे एक आएगा, और दो का स्क्वायर दो दूना चार, नीचे एक जैसा है, तीन से एक जाएगा दो बचेगा, दो एक कम दो, दो दूना चार, तो हमारा जो फाइनल रिजल्ट आया वो आया एक बटा दो। ठीक है, तो ऑप्शन में देख लो एक बटा दो कौन सा ऑप्शन सही है। ठीक है, अगला क्वेश्चन जो दसवां है उसको देख लीजिए। जो हमारे पास अगला क्वेश्चन दसवां है वो कह रहा है कि चित्र में एक पहले चित्र यहाँ पर दिया गया है, मैं आपको भी समझाऊंगा, दो मिनट ठहरिए थोड़ा। देखो यहाँ पर एक चित्र कुछ इस टाइप से जो है यहाँ पर हमको दिया गया है। ठीक है, ये कुछ इस तरीके से है, यहाँ पर यहाँ बी है, यहाँ सी है, यहाँ ए है, और यहाँ पर एच बिंदु है, और ये के बिंदु है। ठीक है, चलो अब यहाँ पर हमको बताया गया है कि त्रिभुज की त्रिभुज ए एच के क्या है। देखो यहाँ पर मैं पढ़ लेता हूँ एक बार। कह रहे हैं कि त्रिभुज चित्र में त्रिभुज ए एच के और त्रिभुज ए बी सी समरूप त्रिभुज हैं। ए एच के, ए एच के क्या है, समरूप है त्रिभुज ए बी सी के, त्रिभुज ए बी सी के क्या है, समरूप है। इतनी बात क्लियर है, ये दिया गया है। और भी हमको कुछ दिया गया है यहाँ पर, ठीक है, और क्या दिया गया है, ए के बराबर दस, ए के ये जो यहाँ से यहाँ तक है ये हमको दस दिया गया है, दस सेंटीमीटर, और बी सी बराबर दिया गया है, बी सी बराबर यहाँ बी और ये सी है, ये साढ़े तीन सेंटीमीटर दिया गया है। ठीक है, और एच के, एच के ये जो है ये सात सेंटीमीटर दिया गया है। तो आपसे ए सी पूछा गया है, ये ए सी कितना होगा, ये वाली जो है रेखा ए सी कितनी होगी ये हमसे हमको बताना है। ठीक है, चलो देखो ये त्रिभुज कैसे है भैया, समरूप है। अब समरूप है तो उनकी संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होगा। तो कहने का मतलब ए एच बटा ए एच, ए एच बटा ए बी बराबर एच के बटा बी सी, एच के बटा वी सी बराबर शुरू का लास्ट का ए के बटा ए के बटा ए सी, ये चीज होगी। अब देख लो यहाँ पर ए एच कितना है, ए एच कुछ है ही नहीं, ये हमको दिया नहीं गया है। ए बी, ए बी हमको दो दिया गया है, ठीक है, और सही है बिल्कुल। आ, ये हमको पता करना है ना एक्चुअली, क्या पता करना है मुझे यहाँ ए बी क्या है यार, सॉरी यहाँ पर गाइस यहाँ पर ए सी हमको निकालना है, तो ए सी ये वाली हमको रेखा निकालनी है। ठीक है, ये ए बी हमको नहीं दिया गया है, तो ए बी तो ए बी ही होगा। ठीक है, ये भी है, ठीक है। एच के, देखो एच के हमारे पास सात है और बी सी हमारे पास साढ़े तीन है। ए के कितना है, ए के हमारा दस है और ए सी हमको पता करना है। ये चीज़ तो हमारी कुछ होगी नहीं तो इसको आप हटा सकते हैं क्योंकि हमें तो ए सी से मतलब है, ये वाला आप नहीं लेंगे तो इनको जो है बराबर डालकर सोल्व कर सकते हैं। इसलिए ए सी की सात से गुणा करा देंगे तो सात ए सी आ जाएगा और इसकी जब कराएंगे गुणा तो आएगा कितना, दस गुणा साढ़े तीन है, पॉइंट काटेंगे दस बढ़ेगा, दस से दस कट जाएगा। <coughs> तो ए सी बराबर सात ए सी बराबर आ जाएगा पैंतीस। तो यहाँ पर देख लीजिए ए सी बराबर पैंतीस गुणा में सात तो बटे में आ जाएगा सात पना पैंतीस, तो ए सी बराबर हमारा आ जाएगा पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। ये हमारा जो है ऐसी होगा। तो ऑप्शन देख लीजिए कौन सा सही है, ए सी बराबर पाँच सेंटीमीटर आया है, ठीक है। <clears throat> चलो अगला क्वेश्चन ग्यारहवां जो है उसको देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, कह रहा है कि यदि पी ए किसी घटना की प्रायिकता को दर्शाता है तब प्रायिकता की शर्त होगी। देखो प्रायिकता की शर्त क्या होती है, प्रायिकता की शर्त आप देख लीजिए। देखो प्रायिकता की शर्त, प्रायिकता की शर्त, प्रायिकता होने की शर्त क्या होती है? ये प्रायिकता होने की शर्त होती है कि अगर मान लीजिए कोई घटना यहाँ पर हमको दिया गया है कि पी ए ये घटना की किसी घटना की प्रायिकता है, अगर ये किसी घटना की प्रायिकता है तो इसका मान हमेशा जीरो से बड़ा होगा या इसके बराबर होगा और एक से छोटा या इसके बराबर होगा। इसके बीच में ही यही शर्त होती है कि अगर कोई घटना है और उसकी प्रायिकता निकालनी है तो वो हमेशा जीरो या जीरो से बड़ी, एक और एक से छोटी ही आएगी। अगर आपकी प्रायिकता इससे ज़्यादा आ जाती है, माइनस में आ जाती है या जीरो से बड़ी, मान लीजिए एक से बड़ी आ जाती है तो आपका आंसर गलत है। तो प्रायिकता होने की शर्त ये है, ऑप्शन चेक कर लीजिए, ठीक है। अगला भी जो बारहवां क्वेश्चन है उसे देख लीजिए। बारहवां क्वेश्चन है, कह रहा है कि यदि बहुपद, हमें बहुपद यहाँ पर दिया गया है कुछ इस तरीके से, x cube plus a x square plus b x plus c, ठीक है, का एक मूल, का एक मूल माइनस वन है, <coughs> है, ठीक है। तो हमें मूलों का गुणनफल, दो मूलों का गुणनफल पता करना है, मूलों का गुणनफल पता करना है, मूलों का गुणनफल क्या होगा ये चीज़ हमको बतानी है। देखो आप समझो बात को, ये हमें एक त्रिघात बहुपद दिया गया है और हमको क्या बताया गया है कि इसका मूल हमको जो है माइनस का एक दिया है, माइनस का एक। अच्छा तो माइनस एक दिया है तो इसका मतलब क्या है कि ये जो है क्वेश्चन में, देखो यार ये क्वेश्चन आपके वैसे तो ये जो क्वेश्चन है बहुत पुराना क्वेश्चन है, बहुत पहले का ही पहले के सवाल आते थे, अभी तो आपके सिलेबस में बिल्कुल है ही नहीं। पहले जब पढ़ते थे तो पहले त्रिघात बहुपद भी पढ़ा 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 करते थे हम, और जो है ना अब अब द्विघात बहुपद केवल आप पढ़ते हैं, लेकिन त्रिघात बहुपद आप लोग नहीं पढ़ते हैं। तो ये त्रिघात बहुपद का क्वेश्चन है, आपको समझ में अभी शायद ना आए, ठीक है, तो मैं इसे जो है अभी नहीं समझाऊंगा। मैं कराने लगूँ तो आपको जो है माइंड में नहीं भटकाना चाहता हूँ, पेपर भी होने वाले तो आपके माइंड में वही जो है डालिए, ठीक है, तो जो आपको समझना हो अभी आ, आगे आप एक्स्ट्रा अगर आप वीडियो जो है बता दीजिए, कमेंट में बता दीजिए, तो मैं आगे पेपर आपके बोर्ड एग्जाम हो जाएंगे उसके बाद मैं आपको त्रिघात बहुपद भी समझा दूंगा, ठीक है। अभी मैं नहीं चाहता हूँ कि आपके माइंड में कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें जो है भर जाएँ, जिससे कि आपका माइंड जो है ना कुछ होता है ना, माइंड में भी एक वो होती है, कैपेसिटी होती है भरने की, तो उतना जो है मैं ज़्यादा नहीं बताना चाहता हूँ, ठीक है। चलो अगला जो तेरहवां क्वेश्चन है उसे देख लीजिए। ये क्वेश्चन जो है गलती से शायद मुझसे लिख गया होगा, बाकी ये इंपॉर्टेंट था क्योंकि पीछे ये क्वेश्चन बहुत पहले आया करते थे, अब पता नहीं, बट पीछे ये बहुत ज़्यादा रिपीटेड होते थे, ठीक है। चलो अब देख लीजिए तेरहवां जो क्वेश्चन है उसे देख लीजिए। कह रहा है कि यदि x tan पैंतालीस डिग्री इंटू कोस साठ डिग्री बराबर, चलो यहाँ पर पहले लिख लेता हूँ, दिया गया है, दिया है <clears throat> यहाँ में दिया गया है x tan पैंतालीस डिग्री, ठीक है, और cos साठ डिग्री बराबर साइन साठ डिग्री इंटू कोट साठ डिग्री, ठीक है। ये x हमको बताना है क्या होगा। क्वेश्चन बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन है और सबको आना चाहिए। क्वेश्चन बहुत ही आसान है, देखो कैसे होगा। x है तो x लिख दो, टेन पैंतालीस का मान कितना होता है, वन होता है, इंटू है ये इंटू है, ठीक है, गुणा कोस साठ का मान कितना होता है, एक बटा दो होता है, बराबर साइन साठ का मान कितना होता है, अंडर रूट तीन बटा दो होता है, कोट साठ, कोट साठ का मान होता है अंडर रूट तीन, और ये आंसर आपके सामने, ये दो कट जाएगा तो x की वन से गुणा करेंगे तो x आएगा, और इसकी करेंगे तो ये कट जाएगा, तीन आ जाएगा। तो हमारे पास ऑप्शन चेक कर लो, जो आपका ऑप्शन है लगा दो, ठीक है। मैं अपने बारे में थोड़ा बताना चाहता हूँ, मैंने कौन सी जो एजुकेशन हमने पढ़ाई की है। मैंने अभी ट्वेल्थ, मैंने ट्वेल्थ जो है की थी, अभी की थी जो है ट्वेल्थ मैंने मैथमेटिक्स से की है, और मैंने जेई का जो है पेपर दिया था, जेई का एग्जाम जो होता है उसको दिया था। मेरी आई थी कम से कम सिक्सटी फाइव परसेंटाइल आई थी, सिक्सटी फाइव परसेंटाइल आई थी, बट मुझे जो है नाइन्टी जो है नाइन्टी परसेंटाइल नाइन्टी प्लस जो है चाहिए थी, तो उतनी मेरी नहीं बन पाई। बट मैंने प्रयास किया बहुत ज़्यादा जो है किया, उसके जो है डी सी पांडे वगैरह बहुत सारी बुक्स को पढ़ा है गणित की, तो भी मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया। बट तो उससे जो है मैं थोड़ा दुखी हुआ, बट अभी मैं सही हूँ क्योंकि यार मैंने इतना तो प्रयास किया। बाकी मैंने कोई कोचिंग वगैरह नहीं पढ़ी थी, अपने ही आप सेल्फ स्टडी से मैंने सिक्सटी फाइव परसेंटाइल गेन की थी। तो इससे मुझे थोड़ी खुशी थी कि यार मुझे भले ही मेरा ना सिलेक्शन हो पाया हो, मैंने आई I T ना ले पाई हो, बट उसका जो नॉलेज है वो मेरे पास है अभी, उसी कारण से मैं आपको ये पढ़ा रहा हूँ। मेरे लिए सब बहुत ही ईजी है, ठीक है। चलो चलो भैया आगे देख लीजिए। अभी मैं जो है पढ़ाई अपनी कर रहा हूँ, ग्रेजुएशन जो है कंप्लीट कर रहा हूँ, आगे जो है आपको इन्फॉर्म करता रहूँगा, अपडेट करता रहूँगा, ठीक है। चलो इसका जो अगला क्वेश्चन है वो देख लीजिए। कह रहे हैं कि निम्न में से कौन सा सह अभाज्य संख्याओं का युग्म है। सह अभाज्य संख्याएं, इसमें पहला ऑप्शन देख लो भैया, ऑप्शन ए कौन सा है, चौदह कामा पैंतीस। कुछ बच्चे तो खुश हो रहे हो, हो रहे होंगे कि यार ये तो बहुत ही आसान सर ने क्वेश्चन रख लिया। हाँ ये आसान है और बहुत ही बार पूछा जाता है, इसलिए मैंने रखा है। मैंने बताया ना आपको, कोई आसान हो या कठिन हो, जो इंपॉर्टेंट है बार बार पूछा गया वो मैंने रखा है, है कि नहीं। देखो इसमें से आपको बतानी है भैया कौन सी सहभाज्य संख्या होगी, ये होगी, ये होगी, ये कौन सी होगी। आप समझो सहभाज्य संख्या पता होगी तो बहुत बढ़िया बात है। देखो सहभाज्य संख्याएं क्या होती हैं, देखो सबसे पहले तो दो संख्याएं होंगी तभी वो सहभाज्य हो सकती हैं। सहभाज्य संख्याएं वही संख्या होती हैं जिनका एचसीएफ यानी जिनका मासा एक होता है। तो हम चेक करेंगे जिसका एचसीएफ एक आ जाए वही हमारी सहभाज्य संख्या हो जाएगी। तो देखो यहाँ पर मैं पहली वाले ऑप्शन को उठा लेता हूँ। पहला ऑप्शन हमारे पास है चौदह और पैंतीस, ये संख्या हमको दी गई है। चलो इनका एचसीएफ निकाल के देखते हैं एक आता है कि नहीं आता है। सबसे पहले चौदह को काटो, दो सते चौदह और सात ही कम सात, तो हो जाएगा दो गुणा सात, इसका हमारा पाँच गुणा सात आएगा एक्चुअली बताऊँ मैं आपको तो, ठीक है, सही है ना, ठीक है, पाँच सत्ते पैंतीस, ठीक है। अब देखो यहाँ पर इसका भैया एचसीएफ अगर आप निकालेंगे तो एचसीएफ इसका तो भाई आ गया हमारा सात। अब इसका एचसीएफ सात आ गया तो हमारी ये वाली जो ऑप्शन गलत है, ठीक है। अगला देख लीजिए अठारह और पच्चीस, अठारह और पच्चीस इस ऑप्शन को चेक करो। अठारह का अगर आप काटेंगे गुणनखंड करेंगे तो आएगा दो नेम अठारह और तीन तीन नौ और तीन कम तीन, तो ये दो गुणा तीन गुणा तीन, पच्चीस का तो सबको पता है पाँच गुणा पाँच आएगा। अब भैया इसका एचसीएफ आप निकाल सकते हो। देखो इसका एचसीएफ तो भाई कहीं पर बॉक्स जो है बन ही नहीं रहा है, तो इसका एचसीएफ कुछ नहीं है। अब भाई कुछ नहीं है तो वन होगा। अब ये वन कैसे कुछ नहीं है वन होगा, इसका मतलब थोड़ी ना ऐसे ऐसे मैं नहीं कह रहा हूँ, इसका गुणा में कुछ नहीं तो वन होता है ना। तो इसका अगर आप देखें तो बॉक्स बन जाएगा इसका एक का, तो हमारा एचसीएफ एक आ जाएगा, ठीक है। तो मैं कहने का तात्पर्य जो ऑप्शन बी है बिल्कुल सही, अठारह और पच्चीस जो है आपकी सहभाज्य संख्या है। बहुत ही आसान से क्वेश्चन है और आसान है, इंपॉर्टेंट है। सहभाज्य संख्या अगर पूछे तो ऐसे ही कर लेना है आपको, ठीक है। चलो पंद्रहवां क्वेश्चन देख लीजिए। कह रहा है कि यदि द्विघात समीकरण पी एक्स स्क्वायर हमें दिया गया है, एक द्विघात समीकरण दी गई है पी एक्स स्क्वायर माइनस दो अंडर रूट दो पी एक्स प्लस पंद्रह बराबर जीरो के दोनों मूल बराबर हैं। अच्छा, के मूल कैसे हैं भैया? मूल जो है बराबर हैं, ठीक है, बराबर हैं, ठीक है। तो हमको P जो है ये P हमको बताना है, बहुत ही आसान है। देखो ये P हमको बताना है, हो जाएगा। देखो सबसे पहले समझो मूल बराबर है, मूल बराबर है इसका मतलब क्या है? मूल बराबर है इसका मतलब है कि जो D होगा, जो विविक्त कर होगा वो जीरो होगा। तो कहने का मतलब जो D है वो जीरो है। क्यों भैया क्यों? क्योंकि मूल बराबर है। अब जब मूल बराबर होते हैं तो D का मान जीरो होता है, विविक्त कर जीरो होता है। कंडीशन पता है कि नहीं पता है? समझो बात को, ठीक है। चलो यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या है, विविक्त कर का फॉर्मूला लगाओ। यहाँ पर मूल जो प्रकृति निकालने की, मूलों की प्रकृति है, विविक्त कर निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो लगाओ, डी बराबर होता है B square minus four A C, ठीक है। ये ए बी सी कहाँ से मिलेंगे? यहाँ से मिल जाएंगे भाई, ए बी और ये सी। बस यहाँ पर डी का मान जीरो रख दो। क्यों रख रहा हूँ? मूल बराबर है बताया मैंने। अब बी भैया हमारे पास क्या है, दो माइनस का है, ठीक है, माइनस का दो अंडर रूट दो पी है स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दो, माइनस है तो माइनस फोर ए है हमारे पास पी और जो सी है वो है पंद्रह, तो जीरो। इसको जब सॉल्व करोगे तो दो दूना चार और ये हमारे पास दो अंडर रूट स्क्वायर से रूट करेगा दो आएगा और ये पी स्क्वायर, ठीक है, और ये हो जाएगा पंद्रह चक्को साठ पी, ठीक है। अब देखो यहाँ से, यहाँ से आप चार दूना आठ पी स्क्वायर माइनस का साठ पी और यहाँ से आप जो है चार पी कॉमन ले सकते हैं, तो चार दूना आठ पी माइनस चार कम चार पाँच छः चार पाँच छः बीस पंद्रह, तो ये जो है गुणा में है इधर आएगा बट्टे में आ जाएगा, तो यहाँ से हमारा आ जाएगा देखो दो पी माइनस का पंद्रह, ये जीरो हो गया, तो कहने का मतलब हमारे पास दो जो आया है वो दो पी माइनस पंद्रह बराबर जीरो, तो दो पी बराबर आ गया पंद्रह, ठीक है, और पी बराबर आ जाएगा पंद्रह बटा दो, तो पी का मान आएगा पंद्रह बटा दो। ऑप्शन देख लो कौन सा सही है, पंद्रह बटा दो आएगा, ठीक है, क्लियर है, समझ गए। सॉल्यूशन करना भैया आपको आना चाहिए, मैं थोड़ी ना बता रहा हूँ सॉल्यूशन करना। अब देखो अगला क्वेश्चन जो हमारा कौन सा है, सोलहवां क्वेश्चन है, अगले पेज में बताता हूँ आपको। मैं पेज की बिल्कुल कंजूसी नहीं करता हूँ, हाँ बिल्कुल नहीं, पेज चाहे यार आपको समझ में आना चाहिए और क्या। देखो सोलहवां क्वेश्चन है, कह रहा है कि यदि साइन थीटा बराबर चार बटा पाँच है तो टेन थीटा का मान ज्ञात कीजिए। इतना छोटा क्वेश्चन भैया, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था ऑब्जेक्टिव में तब मैंने रख लिया, ठीक है। तो हमको क्या निकालना है, हमें निकालना है टेन थीटा का मान। अब देखो टेन थीटा कैसे हवा में निकलता है ये, ये <clears throat> ऐसा क्वेश्चन आता है। सबसे पहले भैया एक समकोण त्रिभुज बना लो, सबसे पहले मैं समकोण त्रिभुज बना लिया, समकोण त्रिभुज मान लो ए बी सी है, ठीक है। देखो साइन थीटा बराबर क्या होता है, आप लाल बटा कक्का सबसे पहले तो लिख लो, लाल बटा कक्का, इसकी जरूरत पड़ेगी भैया इन महाराज की। देखो साइन यहाँ पर होता है तो मतलब ऊपर लंब बटा कर्ण होता है, साइन थीटा बराबर क्या होगा, साइन थीटा बराबर हो जाएगा लंब बटा कर्ण, यहाँ पर साइन होता है, यहाँ पर कोस, यहाँ पर टेन पता होना चाहिए। साइन यहाँ पर यानी कि लंब बटा कर्ण है तो ऊपर वाला जो है ये लंब होगा, नीचे वाला कर्ण होगा, तो कहने का मतलब लंब हमारा जो है चार है और कर्ण हमारा पाँच है, तो ये हम दिखाएंगे तो नौ तीन आएगा, ठीक है। वैसे करके देख, देख लेते हैं, आधार नहीं पता तो पता कर लो पाइथागोरस लगा करके, पाइथागोरस से, पाइथागोरस प्रमेय कहती है <coughs> कि कर्ण का स्क्वायर, कर्ण हमारे पास पाँच है तो पाँच का स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर, लंब अपने पास चार है स्क्वायर कर दो, प्लस बी आधार स्क्वायर, आधार अपने पास बी सी है तो बी सी स्क्वायर यहाँ पर पचम पच्चीस हो जाएगा और ये हो जाएगा चार चौके सोलह और ये बी सी स्क्वायर, देन आप बी सी स्क्वायर बराबर निकाल सकते हैं, बराबर में हमारा पच्चीस है और ये प्लस का सोलह इधर आएगा माइनस का हो जाएगा, तो बी सी स्क्वायर बराबर आ जाएगा नौ, तो बी सी बराबर स्क्वायर हटा लेंगे दोनों के ऊपर रूट चलेगा, तो बी सी बराबर हमारे पास आ गया है तीन, ठीक है। तो ये हमारे पास तीन आएगा, इसलिए बिल्कुल यहाँ पर इसलिए हमसे बोला गया था टेन थीटा का मान, तो यहाँ से देखो टेन थीटा बराबर, देखो टेन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटा आधार, लंब बटा आधार, तो टेन थीटा बराबर लंब, लंब अपने पास कितना है, चार है, बटा आधार अपने पास तीन है, तो ये है हमारा टेन थीटा बराबर कितना आएगा, चार बटा तीन आएगा। कितना आसान क्वेश्चन था, ठीक है। चलो सत्रहवां क्वेश्चन देख लो। सत्रहवां क्वेश्चन है, कह रहा है कि एक से पंद्रह तक सम संख्याएं आने का समांतर माध्य क्या होगा। एक से पंद्रह तक, अच्छा एक से पंद्रह तक जो है हमको बताना है समांतर, एक से पंद्रह तक सम संख्या आने की प्रायिकता नहीं है, आपको माध्य बताना है। एक से पंद्रह तक सम संख्या, ठीक है, की का का माध्य, ठीक है। अच्छा एक से पंद्रह तक की सम संख्या कौन सी होती है बताओ बेटा। एक से पंद्रह तक की जो सम संख्या होती है वो दो से स्टार्ट होंगी, दो, तीन छोड़कर चार, छः, आठ, नौ, दस और बारह, चौदह, ये हमारी जो है सम संख्या होंगी एक से पंद्रह तक के बीच में, ठीक है। अब हम <coughs> सॉरी गाइस बहुत ज़्यादा मुझे खांसी है, पर फिर भी मैं जो पता नहीं खांसी नहीं जा रही है मुझे, दवाई बहुत ज़्यादा मेडिसिन वगैरह ली है बट नहीं जा रही है खांसी। चलो माध्य बराबर फार्मूला क्या होता है, देखो यहाँ से हमको सम संख्या है एक से पंद्रह तक सम संख्याएं आने की प्रायिकता जो है, प्रायिकता मुँह से निकल रहा है भाई, एक से पंद्रह तक सम संख्या आने का माध्य निकालना है हमको। तो माध्य निकालने का एक फार्मूला होता है, आपको पता होगा कि आंकड़ों का योग बटा आंकड़ों की संख्या, आंकड़ों का योग बटा आंकड़ों की संख्या, आंकड़ों की संख्या। आंकड़े क्या होते हैं जो आपको दिए जाते हैं, ये आंकड़े दिए गए हैं <coughs> आंकड़ों का योग, ये आंकड़े हैं तो इनका योग कर दो, दो प्लस चार प्लस छः प्लस, ठीक है, इनका योग, योग का मतलब जोड़। अब देखो कितने आंकड़े, आंकड़ों की संख्या, आंकड़े कितने हैं हमारे पास, एक दो तीन चार पाँच छः सात, छः चार दस, दस ग्यारह बारह हो जाएंगे हमारे पास, बारह आठ बीस तीस चालीस बयालीस, और बयालीस में हमारा चौदह ऐड कर दोगे तो चार पाँच छः चार एक पाँच छप्पन, सात आठ छप्पन, यानी कि हमारा जो माध्य आएगा वो आएगा आठ, ठीक है। दिक्कत समस्या प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। सात आठ छप्पन कट गया ना तो आठ आ गया हमारा माध्य, ठीक है। चलो इसके बाद हमने जो है ऑब्जेक्टिव यहाँ पर उन्नीसवां जो हमारा <coughs> अठारहवां है वो देख लीजिए क्या है क्वेश्चन, अठारहवां क्वेश्चन, ठीक है। देखो यहाँ पर बताया गया है कि यदि द्विघात समीकरण दो x square plus a x plus six बराबर जीरो का एक मूल दो है तो ए का मान ज्ञात कीजिए। पीछे आपने क्वेश्चन किया है, बिल्कुल डिक्टू वैसा ही करना है। ए एक्स प्लस सिक्स बराबर जीरो, ठीक है, का एक मूल दो है, ठीक है, तो हमें ए है पता करना है, ये ए क्या होगा।
अब एक मूल दिया है, अच्छा ये आपको कभी भी देखो समझो बात को, अगर कभी भी आपको एक द्विघात समीकरण दी जाए, उसका एक मूल दे दिया जाए और आपसे ए बी सी मतलब कोई नंबर कोई जो है अल्फ़ाबेट पूछे तो आपको क्या करना होगा। एक मूल देने का मतलब ये है कि इसका जो इसका जो जो एक्स एक्स है ये दिया गया है। अगर ये x बराबर क्या है हमारे पास, देखो x बराबर दो है, अगर आप x बराबर दो इस समीकरण में रखेंगे तो बैलेंस का होगा, ये बैलेंस पूरी पूरी हो जाएगी। तो कहने का मतलब देखो यार समझो सिंपल सी बात है कि अगर एक मूल दे दे तो एक मूल का मतलब होगा x का मान दिया है, अगर x में समीकरण है तो x का मान देगा, अगर y में समीकरण है तो y बराबर ले लेना है, ठीक है। x में दिया था तो मैंने x बराबर ले लिया, ठीक है। अब जहां जहां x है इसको बैठा दो और आपका आंसर आ जाएगा। देखो यहाँ पर ये दो हो जाएगा और x की जगह पर कितना रखना है, दो लेना है, तो दो स्क्वायर प्लस ए एक्स की जगह पर दो प्लस छः बराबर जीरो, ये हो जाएगा दो दूना चार दूना आठ और ये हो जाएगा दो ए, सही है ना, और ये छः बराबर जीरो, तो दो ए आठ और छः चौदह हो जाएंगे ना, बराबर जीरो। तो यहाँ से देखो ए बराबर आ जाएगा हमारे पास, प्लस का चौदह उधर गया माइनस का हो गया, गुणा में था बट्टे में पहुंच गया, दो सते चौदह हो गया, तो ए बराबर हमारे पास माइनस का सात आ गया। तो ए का मान कितना आएगा, माइनस का सात आएगा। चलो उन्नीसवां क्वेश्चन देख लो। उन्नीसवां क्वेश्चन कह रहा है कि त्रिभुज जो है, यदि त्रिभुज एबीसी, त्रिभुज एबीसी क्या है, समरूप है त्रिभुज पी क्यू आर के, ठीक है, तो हमको कोण ए बराबर क्या होगा ये हमको बताना है। यहाँ पर कोण ए देखो, जब समरूप है तो इनके कोण बराबर होंगे, इनके संगत कोण बराबर होंगे, क्या होंगे, संगत कोण बराबर होंगे। जब त्रिभुज समरूप होते हैं तो इनके संगत कोण बराबर होते हैं। तो कहने का मतलब जो कोण ए होगा ये कोण पी के बराबर होगा, कोण बी होगा वो कोण क्यू के बराबर होगा, कोण सी होगा वो कोण आर के बराबर होगा। समझ गए बात को, तीन कोण होते हैं ना, तो ये चीज बराबर है। हमसे पूछा गया तो कोण ए बराबर क्या होगा, तो कोण ए बराबर पी होगा, <coughs> कोण ए बराबर कोण पी होगा। तो ऑप्शन देख लो कौन सा सही है, कोण ए बराबर कोण पी, तो यानी कि कोण पी जिसमें हो ऑप्शन, जिस ऑप्शन में हो वहां पर टिक लगा सकते हो। अगर कोण बी पूछता तो ये कर देते, कोण सी पूछता तो इस तरीके से कर देते, ठीक है, हो गया। चलो उन्नीसवां, उन्नीस के बाद बीसवां क्वेश्चन देख लो। कह रहा है कि दो प्लस अंडर रूट तीन, ठीक है, संख्या दो प्लस अंडर रूट तीन इंटू दो माइनस अंडर रूट तीन होगी। अच्छा ये कौन सी संख्या होगी वो हमको बताना है। चलो देखो सबसे पहले इसको सिंप्लीफाई करो, देखते हैं कौन सी संख्या मिलती है, क्योंकि अभी तो पता करना मुश्किल है कौन सी संख्या है, परिमेय है अपरिमेय, भाज्य अभाज्य, विषम सम, कौन सी है पता नहीं अभी। देखो पहले a plus b a minus b की फॉर्म में है, तो अगर आपको पता है कि a square minus b square बराबर होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो a plus b a minus b है, इस फॉर्म में है, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ <coughs> ए स्क्वायर, ए हमारे पास दो है तो दो का स्क्वायर माइनस बी, बी कितना है हमारे पास अंडर रूट तीन है, तो इसका स्क्वायर कर दो तो ये दो दूना चार, माइनस स्क्वायर से रूट करेगा तो तीन, तो चार में से तीन गया एक, तो एक क्या है, एक एक परिमेय संख्या है। क्या है, परिमेय संख्या। एक परिमेय संख्या क्यों है, क्योंकि इसके बटे में कुछ नहीं तो वन है कि नहीं, तो एक क्या है, एक परिमेय संख्या है। समझ गए, ठीक है, आसान था, हो गया। तो जो ऑप्शन में हो वही जो है आपको टिक लगा देना है। तो इस वीडियो में हमने बीसों के बीसों जो ऑब्जेक्टिव थे मोस्ट इंपॉर्टेंट उन्हें कर लिया है, ठीक है। और इसके बाद जो अगले वीडियो में हम क्या करेंगे, इसके बाद देखो हमारे ऑब्जेक्टिव कितने हो गए, हमने देखो अभी बीस बीस कर रहे हैं ऑब्जेक्टिव, और हमने दो वीडियो बना दी, एक पिछली वाली और एक ये, तो कुल मिलाकर के हमारे चालीस ऑब्जेक्टिव हो गए हैं। बाकी अभी बचे साठ ऑब्जेक्टिव, वो तीनों वीडियो में कवर कर लेंगे, ठीक है। वीडियो को बिल्कुल मिस मत कीजिएगा। अगर वीडियो आपको मिस कवर नहीं करोगे आप, जब आपने चैनल सब्सक्राइब किया होगा, जब आप तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जिससे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और वीडियो बेटा डाउनलोड मत किया करो, आप लोग डाउनलोड कर लेते हो तो मेरा तो बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं होता है। आप लोग क्यों डाउनलोड करते हो, प्लीज़ डाउनलोड ना किया करो, ऑनलाइन ही देख लिया करो। क्यों? क्योंकि यार हम आपको देखो फ्री पढ़ा रहे हैं, बिल्कुल कोई चार्ज वगैरह नहीं ले रहे हैं, तो आप जो है इतना तो कर सकते हो आप।